दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं central university common entrance test यानी C U C T twenty twenty one के बारे में। सी you C T का एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है लगभग कंप्लीट हो चुका है, यानी ट्वेंटी फोर ऑफ सितंबर को जो है आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है कंप्लीट हो गया है। एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ को परेशान हो रहे हैं कि आंसर की कब आएंगे एंड जो हमें रिस्पॉन्स शीट है वो कब मिलेगा। तो सारा डाउट जो है आपको मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा एंड उसके साथ साथ बात करेंगे कि आपका जो टोटल यहाँ पर डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट जो है कब होने वाला है एंड एडमिशन का प्रोसीजर किस तरीके से होगा, उस सभी के बारे में जो है मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में जो है आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को प्लीज एंड तक देखना एंड उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना, because आप सभी के लिए मैं इस तरीके का अपडेट जो है इस चैनल पर लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को हम यहाँ पे शुरू करते हैं। तो सबसे पहला देखो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी फोर को जो है आपने अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन देकर चले आए, यानी दो टाइम्स में हुआ था, एक फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन जो भी डेट्स थे एंड यहाँ पे आपका जो है यहाँ पे एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुआ। ओके, अब जो है यहाँ पे एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो आंसर की है, यानी जो आपको रिस्पॉन्स शीट सबसे पहले दिया जाएगा, यानी जिस जो आपने कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दिया था उसका आपको रिस्पॉन्स शीट दिया जाएगा एंड जो रिस्पॉन्स शीट आपको मिलेगा वो टू टू थ्री डेज के अंदर में जो है आपको मिलेगा। यानी आज जो है ट्वेंटी फोर को कंप्लीट हो चुका है, यानी ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन को जो है आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स शीट जो है आपको दे दिया जाएगा एंड उसमें जो है आपको आंसर की भी दी हुई होंगे। मतलब यहाँ पे ये है कि आप जो है कितने मार्क्स जो है गेन कर रहे हो यहाँ पे, मतलब सी you C T में आप कितने मार्क्स गेन कर रहे हो उसके बारे में आपको यहाँ पे कंप्लीट जानकारी मिलेगी। मतलब कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट है, कितने क्वेश्चन जो है आपके रॉन्ग है, मतलब आपके कंप्लीट यहाँ पे जो है आप जो भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिए हुए हो ना उसका आपको रिस्पॉन्स शीट दिया जाएगा एंड उसके अकॉर्डिंग आप देख लो कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। अब उसके बाद क्या होता है ना, उसके बाद आपको आंसर की को जो चैलेंज करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आंसर की चैलेंज कब करोगे, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है कि जो भी आपको आंसर की दिया हुआ होगा उसे आप चैलेंज कर सकते हो। पर क्वेश्चन के लिए जो है आपको टू हंड्रेड रुपीज़ लगेगा। मतलब जो आंसर जो है एन टी ए ने दिया हुआ है, यानी जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो क्वेश्चन पेपर तैयार की थी, जो आंसर उन्होंने दिया हुआ है उस आंसर अगर आपको सेटिस्फाई नहीं होता है तो आप अपने आंसर को जो है यहाँ पे चैलेंज कर सकते हो कि नहीं इस क्वेश्चन का जो है आंसर कुछ और होगा, तो आप यहाँ पे चैलेंज कर सकते हो। एंड जो भी यहाँ पे स्पेशलिस्ट होंगे वो आपके आंसर को रिव्यू करेंगे विथ जो आप जो आंसर दोगे उसके लिए आपको एक सोर्स देना होगा, जिस आंसर के थ्रू जो आप ये कह रहे हो कि इसका आंसर ये होगा, तो इसके थ्रू जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड पर क्वेश्चन जो है टू हंड्रेड रुपीज लगेगा, जो कि not refund non refundable होगा। तो इस चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान देना। एंड इसके बाद में क्या होगा, एक फिर से जो है आपका एक फाइनल आंसर किया आएगा। तो यहाँ पे देखो ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन को आपका एक आंसर किया आएगा एंड उसके बाद में एक अप्रूवल होने के बाद में एक फाइनल आंसर किया आएगा। अप्रोक्स जो है I think जो है यहाँ पे सेवन टू टेन डेज के अंदर में जो है आ जाना चाहिए। अगर इससे भी ज़्यादा फास्ट हो तो और भी पहले आ सकता है, या फिर इससे एक दो दिन डे जो है लेट हो सकता है, बट इतने दिनों के अंदर में जो है आपका यहाँ पे फाइनल आंसर की जो है आपका आ सकता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान देना। एंड उसके बाद में जो है उसके बाद में फर्दर कोई भी चेंजिंग इस आंसर की में नहीं होगी, यानी जो मार्क्स आपने गेन किया उसी मार्क्स के अकॉर्डिंग जो है आपको एडमिशन मिलेंगे। अब देखो उसके बाद यहाँ पे क्या होने वाला है एडमिशन प्रोसीजर के बाद में, जो मार्क्स आपने गेन कर लिया, ओके, जितने भी मार्क्स आपको दिए हुए होंगे यहाँ पे जो एनटीए की तरफ से जो है आपको एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा। उसके बाद में जो है आप जिस जिस यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल होंगे, यानी जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होंगे, मतलब जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपके सब्जेक्ट के अंदर जो आपको आते हैं, मतलब मान लो आप केमिस्ट्री के लिए अप्लाई किए हुए हो या फिर आप फिजिक्स के लिए अप्लाई किए हुए हो, तो आप आप जो जो यूनिवर्सिटी जो है केमिस्ट्री एंड फिजिक्स के लिए जो है प्रोवाइड करती है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, उन सभी यूनिवर्सिटी के लिए आप एलिजिबल होगे। लेकिन उन यूनिवर्सिटी अपना एक जो है कट ऑफ डिसाइड करेगी, ओके, वो यूनिवर्सिटी जो है अपना एक कट ऑफ डिसाइड करेगी एंड उस कट ऑफ के बेसिस पे जो है आप उस यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल होगे या नहीं होगे उसके बारे में डिसाइड करेगी एंड उस बेसिस पे जो है आपको एडमिशन्स दिए जाएंगे। एंड इसके लिए जो है आपको जो भी आपके जो है उस यूनिवर्सिटी का जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, रैंक इन मेरिट लिस्ट या फिर जो है medical fitness, verification of original documents, ये सभी चीज़ें जो है आपको करानी होगी। उसके बाद ही जो है आप किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जो है आप एलिजिबल होगे। तो यहाँ तक जो है मैंने आपको प्रोसेस बता दिया किस तरीके से जो है आप एलिजिबल होगे। तो यहाँ पे मतलब इस तरीके की प्रोसेस होगी एंड जो भी आपके रिजल्ट दी जाएंगे उसके अकॉर्डिंग जो है आपको एडमिशन दिया जाएगा। तो मैंने सारी चीज़ बता दिया, मैं आपको यहाँ पे शॉर्टली बताता हूँ। सबसे पहले जो है ट्वेंटी और ट्वेंटी सेवन को जो है आपका यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपका रिस्पॉन्स शीट आएगा एंड उसके बाद में जो आप आंसर की चैलेंज कर पाओगे। चैलेंज करने के बाद में जो है अप्रॉक्स जो टेन डेज के अंदर में जो है आपको यहाँ पे फाइनल आंसर की मिलेगा एंड फाइनल आंसर की मिलने के बाद में जो है आपको जो है कुछ दिनों बाद मतलब एक वन वीक के बाद में जो है आपका फाइनल जो है आपको रिजल्ट दिया जाएगा, स्कोर कार्ड दिया जाएगा। एंड स्कोर कार्ड देने के कुछ दिन मतलब एक दो दिन के बाद से ही जो है आपका एडमिशन प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा डिफरेंट सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एंड उसके में जो है आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है फुलफिल करनी होगी एंड जिस जिस यूनिवर्सिटी जो है जो कोर्स आपको अप्लाई मतलब आपको प्रोवाइड कर रही होगी, जो आपने फिलअप किया था उसे पेपर कोड के लिए, उसके अकॉर्डिंग जो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरीके की कंप्लीट प्रोसीजर होने वाली है। तो उम्मीद है आपको यहाँ पे जो भी डाउट्स थे अब क्लियर हो गए होंगे। तो मिलते हैं इस तरह की वीडियो साथ में नेक्स्ट की वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।